Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों, मैं दो mpcb खरीद के लाया हूं और दोनों का क्वालिटी के बारे में बताऊंगा। अगर आप नए मैकेनिक हैं तो ध्यान से देखिए video को और समझिए, क्योंकि अगर आप mpcb खरीदेंगे तो उसके क्वालिटी के बारे आप जान सकते हैं। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं मेरे पास दो mpcb है, दो क्वालिटी का। ये वाला दोस्तों, ये वाला क्वालिटी देखिए और ये वाला क्वालिटी भी देखिए, दोनों में बहुत आपको अंतर मिलेगा और बहुत डिफरेंस है। इसको हाथ में लेने से भी आपको थोड़ा महसूस होगा। ये थोड़ा इसका वजन ज़्यादा है, इसका बिल्कुल हल्का है। और इसका मोटाई जो पीछे में एल्युमिनियम का जो लगा रहता है थिकनेस, ये देखिए कितना इसका पतला है ये वाला का, और इसका देखिए कितना मोटा है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया इसका थिकनेस के बारे और क्वालिटी के बारे। ये देखिए, ये वाला जो है ये एक नंबर क्वालिटी है, यानी कि original mpcb है, और ये वाला थोड़ा लो क्वालिटी का है। और इस दोनों का मैं प्राइस भी बता रहा हूँ दोस्तों। ये जो है, ये इसका इस्तेमाल मैं पहले कभी नहीं किया हूँ, क्योंकि आज मैं ये लेके आया हूँ। ये बहुत सस्ता मुझे मिल गया तो मैं सोचा कि ले लेता हूँ। और ये तो मैं लेके आता था पहले भी और अभी भी लेके आता हूँ। तो ये जो है इसका प्राइस दोस्तों आ, मुझे मिला है तीन रुपया पीस करके मिला है। ये मुझे बहुत सस्ता मिला। और इसमें जो प्रॉब्लम, इसका जो क्वालिटी है बिल्कुल कम, उतना ख़ास क्वालिटी नहीं है, क्योंकि बहुत इसका ये जो थिकनेस है बहुत पतला है। और इसको आप इस तरह से बेंड कीजिएगा तो ये देखिए इस तरह से ये टूट भी जाएगा और बेंड भी हो जाएगा। देखिए, ठीक है दोस्तों, इस तरह से ये इतना कमज़ोर है ये इसका। और इसका तीन रुपया पीस पड़ा है ये वाला, और ये मुझे मिला है सात रुपया के करीब में। और इसको जल्दी बेंड कीजिएगा तो जल्दी बेंड नहीं होगा, इस तरह से कितना भी जल्दी कीजिएगा बेंड नहीं होगा। ठीक है, ये यहाँ से कट है इसलिए बेंड हो जा रहा है। यहाँ से इसको काट, इसको निकाल सकते हैं आप। ये देखिए, अभी इसको कितना भी बेंड कीजिएगा तो बेंड नहीं हो रहा है। ये थोड़ा बढ़िया क्वालिटी का है और इसका जो ये जो एल्युमिनियम सीट है ये थोड़ा मोटाई इसका बढ़िया है और ये ज़्यादा दिन तक आप चले चल चलेगा ये। और ये ये लो क्वालिटी का है और इसमें कोई दम नहीं है। मैं ऐसे ही टेम्परेरी चेक करके ला ले, चेक करने के लिए लाया हूँ कि आखिर ये कितना दिन तक चल सकता है। समझिए ये डीओबी टाइप में है, इस्तेमाल करो और फिर फेंको, उस टाइप में है। तो मुझे कम में मिला तो मैं लेके आ रहा हूँ। ये दोनों का, दोनों का क्वालिटी का जो जो रेट मैं बता रहा हूँ दोस्तों, ये दोनों होलसेल है। ये तीन रुपया मुझे मिला है, ये सात रुपया मुझे मिला है। तो दोनों का क्वालिटी भी आप देख सकते हैं और प्राइस भी देख सकते हैं। इसमें देखिए इसका जो एसएमडी है इसका येलो थोड़ा डार्क में है और ये बिल्कुल हल्का में है। और ये जो दोनों mpcb है आप लेंगे हाथ में तभी पता चल जाएगा इसका क्वालिटी के बारे में। वज़न के ऊपर भी आप ले सकते हैं, इसका वज़न ज़्यादा है, इसका एकदम हल्का है। और ये दोनों हो गया mpcb के बाद। और ये दोस्तों मैं लेके आया हूँ बारह वोल्ट डीसी MPCB. ये डीसी लाइट है, सीधा डायरेक्ट आप 12 वोल्ट से कनेक्ट कीजिए और डीसी लाइट है, ये डायरेक्ट जलेगा। इसमें आप देख सकते हैं जगह जगह पर रेजिस्टेंस लगाया गया है। तो ये डीसी लाइट है, 12 वोल्ट से जलेगा। तो इस प्रकार से मैं आज इतना MPCB लेके आया हूँ। तो दोस्तों ये सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching Hari technical.